आज हम आपको उस पावन तीर्थ के दर्शन कराएंगे जिसको सभी शुक तीर्थ के नाम से जानते हैं शुक तीर्थ वो तीर्थ है जहां किसी जीव को भागवत रूपी कथा सुनकर मोक्ष की प्राप्ती हुई थी शुक तीर्थ आने के लिए सबसे पहले मुझभवर्नगर की ओर प्रस्थान करें जो दिल्ली से लगभग 110 किलोमीटर पड़ता है और मुझभवर्नगर पहुँचकर शुक तीर्थ का आगे का रास्ता लगभग 29 किलोमीटर रह जाता है मुजब फरनगर पहुँचकर शुक तीर्थ के लिए बसे आदी सवारियां मिलती है जो आपको आपके गंटव्य तक गंगा तट परिस्थित शुक तीर्थ पर पहुँचाएंगे आईए हम आपको उस तीर्थ के दर्शन के लिए लिए चलते हैं सबसे पहले आपको लिए चलते हैं वहां जहां पर आपको इतिहास के अवशेशों के दर्शन होंगे ये है वो वटवरक्ष जिसके नीचे आज से 5000 वर्षपूर श्री शुक देव मुनी भगवान ने राजा परिक्षित को भागवत कथा का आमरत पान पिलाकर मोक्ष पराप कराया था ये दिव्य वटवरक्ष शुक देव स्वरूप है इसकी विशेश्टा ये है जटाओं का न लटकना पत जड़ के समय भी इसकी शाखाएं हरी भरी रहती है भक्तगण अपनी मनों कामनाओं के लिए कलावी बानते हैं और वस्त्र आदी पेड़ से बानकर सुक सम्रद्धी की कामना करते हैं भक्तगण इसी व्रक्ष के नीचे बैठकर गीता का अध्यन करते हैं उनका मानना है ऐसा करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है ऐसी बहुत सी धार्णाएं इस व्रक्ष से बंधी हैं जैसे अगर इसकी शाखाओं पर दोता नजर आजाए तो मानों आपकी मनों कामना पून होगी इसकी एक शाखा पर एक आश्चर ये जनक चित्र उभरा वचित्र है भगवान गनेश का जो भी भग चल कर यहां आता है वो उनके दर्शन अवश्य करता है वट वरक्ष के नीचे प्राचीन मंदिल है जिसमें श्री शुक देव जी महराज और राजा परिक्षित की प्रतिमाए है प्राचीन मंदिल प्राचीन मंदिल है प्राचीन मंदिल प्राचीन वा है आप लाँ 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 कि खॉर्ग तरच Giving कि औरी तफ необходимо कि अ F yht कि आपको देंग कर दो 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 एबोप्धिजियो है ऐार झाल कर दो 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 ठो कर दो कर दो कि भीज रेन फिरा डिलाओ कि पराइब रादे नारा है झाल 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 झाल